नेक्स्ट multibagger भी हो सकता है। क्यों? उसका रीज़न ये है दोस्तों, क्योंकि इसने हाल फ़िलहाल में एक अच्छे प्रॉफिट शो करे हैं, मतलब बुक्स में प्रॉफिट शो करे हैं, वो भी तेईस करोड़ के आसपास। तो एक बड़ी बात है कि कंपनी पहले डेढ़ सौ करोड़ उसका लॉस दे रही थी, अब वो आपको एटलीस्ट प्रॉफिट तो शो कर रही है बुक्स में। तो हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल पर। चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट करने के दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, लाल कलर का बटन आपको दिख रहा होगा उसको क्लिक कीजिए और साथ में बेल को दबाना ना भूलिएगा ताकि आप हमारे नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ। तो एक स्टॉक लेके आया हूँ, Uttam Galva Steels करके है। तो ये स्टॉक करंटली सात रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो इसमें कुछ प्राइस एक्शन आपको देखने को मिल सकता है फ्यूचर में, तो डेफिनेटली आप उसको ऑब्जर्व कर सकती हो नेक्स्ट एक हफ्ते या दो हफ्ते के लिए ज़्यादा से ज़्यादा। और फ्यूचर इसका कैसे रह सकता है इसके लिए हम देखेंगे इसके प्रॉफिट एंड लॉस। तो वीडियो को आप अंत तक देख सकते हो, इसमें मैं शेयर करूँगा आपके फंडामेंटल और टेक्निकल। तो अभी मैं आपको पहले टेक्निकल समझा देता हूँ स्टॉक का। ये मैंने डेली चार्ट खोला हुआ है Uttam Galva Steels का। तो दोस्तों जैसे मैंने एक छोटी सी ट्रेंड लाइन खींची है, मैं आपको बता देता हूँ किसकी मैं बात कर रहा हूँ। मैं इस लाइन की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप खुद देखिए इसमें आपको क्या नज़र आ रहा है। जो आपको नज़र आ रहा है आप नीचे कमेंट कर सकती हो। बाकी जो मुझे नज़र आ रहा है चार्ट में, प्राइस एक्शन में, आपको मैं उस वो एक्सप्लेन करने का आ, कोशिश करूँगा। तो देखिए दोस्तों, ये एक बोल सकते पॉइंट है, ये दूसरा पॉइंट है, ठीक है, ये तीसरा पॉइंट है और ये चौथा पॉइंट ऑलमोस्ट टच नहीं कर पाया अभी, ठीक है। अब आप इसको थोड़ा समझिए कि हुआ क्या है, प्राइस एक्शन समझिए। तो दोस्तों देख सकते हो जैसे ये नीचे आया, ये फर्स्ट एक बना, ठीक है, और सेकंड टाइम ये हाई ऊपर गया और थर्ड टाइम दोबारा ये नीचे आया, ठीक है, नीचे आया और ठीक। तो दोस्तों आपने एक चीज़ इसमें नोटिस करी होगी, फिर ये जब ये थर्ड टाइम ऊपर गया तो ये इसने यहाँ इसको टेस्ट किया, ठीक है, लेकिन फोर्थ टाइम जब ये नीचे आया तो इसने यहाँ सपोर्ट लिया, हमारे नीचे वाली ट्रेंड लाइन में सपोर्ट लिया। तो कहने का मतलब ये है कि स्टॉक ने यहाँ तो इसमें इसने यहाँ पर हमेशा लोअर लो का पैटर्न बनाया, देख सकते हो यहाँ पर इसने एक लो बनाया, एक लो बनाया, एक लो बनाया, लेकिन जब ये तीसरा लो इसने बनाया तो ये जो लोअर लो का पैटर्न था हायर लोस में कन्वर्ट हो गया। देख सकते हो पहला लो ये रहा, दूसरा लो ये रहा, तीसरा लो ये रहा। तो अब ये स्टोरी मतलब चार्ट के अकॉर्डिंग ये स्टॉक अब पहले नीचे जा रहा था, अभी ऊपर जा रहा है, मतलब पहले लगातार लोअर लो बना रहा था, अब लोअर हाइज बना रहा है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से अभी चार्ट पैटर्न तो इसका काफ़ी अच्छा अब लग रहा है, तो डेफिनेटली आप इसको लुक फॉरवर्ड कर सकते हो, आपको अच्छे रिटर्न दे सकता है फ्यूचर में। फ्यूचर मतलब कि एक नेक्स्ट एक महीने के लिए, दिसंबर के महीने में, ठीक है। तो अभी चल रहा है सात रुपये तीस पैसे के आसपास, सात रुपये तीस पैसे के आसपास चल रहा है। तो मैं बोलूँगा आप सात रुपये तीस पैसे में चाहो तो कल बाय कर सकते हो, या आप सात रुपये के आसपास अगर कल मिलता है आपको तो आप लपक सक-, सकते हो स्टॉक को, और स्टॉप लॉस आप लगा सकते हो। ये जो आपको ट्रेंड लाइन दिख रही है इसके नीचे अगर ये क्लोज करता है इस ट्रेंड लाइन को जैसे ब्रेक करता है आप अपना स्टॉप लॉस काट के इसमें लॉस बुक कर सकते हो। प्रॉफिट में हम इसमें क्या करेंगे, देखो दोस्तों प्रॉफिट में आपको दो बता देता हूँ। इसमें जो तो दोस्तों ये जो हाई है आप इसके लिए पहले वेट करना, यहाँ देखना कि आप प्राइस एक्शन कैसे बनता है। और मुझे पर्सनली बिलीव है इस बार ये डेफिनेटली इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर सकता है और ये इस इसको ऊपर जा सकता है। मतलब जो यहाँ पर मैंने ट्रेंड लाइन खींची है ये डेफिनेटली इसको ब्रेक करेगा और ये ऊपर भी जाएगा। और अगर इसके ऊपर एक कैंडल क्लोज कर देती है डेली कैंडल, तो डेफिनेटली ये स्टॉक रॉकेट हो सकता है। फिर स्टॉक को जो आप बोल सकते हो कि स्टॉक का ट्रेंड था, शॉर्ट टर्म ट्रेंड चेंज हो जाएगा और ये स्टॉक दूसरे एक उसमें चले जाएगा, एक अच्छी खासी बुलिशनेस इसमें आ जाएगी, ठीक है। तो उसके बाद फिर आपको अपर लेवल भी दिखा सकता है, जो तो नेक्स्ट रजिस्टेंस जो उसका निकल के आता है, फिर ये फिर ये इस लेवल जो निकल के आता है साढ़े नौ रुपये के आसपास भी आपको दिखा सकता है। फिर जो नेक्स्ट टारगेट हमारा रहेगा, ये जो आपको दिख रहा है रजिस्टेंस, यहाँ तक हमारे इसके टारगेट फिर रहेंगे। चेंज हो चुका है सिनेरियो, तो डेफिनेटली आप इसको चेक कर सकते हो, ये आपको अच्छी रिटर्न दे सकता है फ्यूचर में, ठीक है। तो चार्ट के अकॉर्डिंग भाई मेरे तो इसमें दस में से दस पॉइंट है, दस में से दस पॉइंट है, आप डेफिनेटली इसको देखो, ये आपको अच्छी रिटर्न दे सकता है फ्यूचर में। अब बात करते हैं इसके प्रॉफिट एंड लॉस की, देख लेते हैं कि कैसा ये कंपनी काम कर रही है, फ्यूचर में इसका कैसा रह सकता है, एक बार वो देख लेते हैं हम। करंट प्राइस आप देख सकते हो सात रुपये सत्ताईस पैसे के आसपास, तीन परसेंट का सर्किट आज लगा हुआ है इसमें, ठीक है। तो अब देख लेते हैं कि इसका हाई लोज क्या है। तो हाई लो देख सकते हो दोस्तों, नौ रुपये निन्यानवे पैसे तिरानवे पैसे के आसपास हाई है, लो है तीन रुपये के आसपास, ठीक है। तो ये जो नौ रुपये तिरानवे पैसे एक रजिस्ट्रेशन की तरह काम कर सकता है, तो वहाँ पर आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो। दोस्तों मार्केट कैप से एक सौ तीन करोड़ के आसपास का है, राइट। तो आपको प्रॉफिट दिखा देता हूँ इस क्वार्टर के रिजल्ट्स के खोले हुए, तो आप देख सकते हो जून क्वार्टर के खोले के और सितंबर क्वार्टर, तो रेवेन्यू में देख सकते हो एक अच्छा खासा जंप आया है, रेवेन्यू ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट का जंप इसने किया है। और देख सकते हो दोस्तों इसने इस क्वार्टर में प्रॉफिट शो किया है तेईस करोड़ के आसपास, जो जून में एक सौ चौवन, एक सौ चौवन करोड़ का लॉस था, चौवन करोड़ का लॉस था जून क्वार्टर में, अब इसको तेईस करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। तो डेफिनेटली आप इसको चेकआउट कर सकते हो। कंपनी लॉस से प्रॉफिट में आ रही है, जो लॉस पहले डेढ़ सौ करोड़ का होता था, अब कंपनी ने तेईस करोड़ का प्रॉफिट शो किया। इसी वजह से जो चार्ट पैटर्न आपको देखने को मिल रहा है, वो चार्ट में पहले लोअर लोज बनने थे, जैसे मैंने आपको समझाया, अब वो लोअर हाइस का पैटर्न बना रहा है। इट मीन्स चार्ट में एक बुलिशनेस आ गई है, मतलब बायर्स उसमें एक्टिवेट हो चुके हैं। तो डेफिनेटली चार्ट के अकॉर्डिंग बहुत बढ़िया है, प्रॉफिट के अकॉर्डिंग भी अब से अच्छा लगने लगा है। और देख सकते हो अर्निंग पर शेयर भी इसका अच्छा खासा है, ऑलमोस्ट 1.63 के आसपास आ गया। पहले ये 10 था माइनस, अब जो पॉजिटिव में आ गया है। और कैश ईपीएस भी इसका अच्छा खासा हो गया है। तो डेफिनेटली इसको आप चेक कर सकते हो। और मैं अगर बात करूँ इसके फंडामेंटल के हिसाब से, तो मैं इसको 10 में से 8 अंक देना चाहूँगा, और चार्ट के अकॉर्डिंग 10 में से 10 है, तो डेफिनेटली आप इसको अपनी रडार में रख सकते हो, या आपको अच्छी रिटर्न फ्यूचर में दिखा सकता है। बाकी अगर बात करता हूँ शेयर होल्डिंग पैटर्न और आज के टेक्निकल देख लेते हैं क्या क्या रहा आज का। डिलीवरी अगर आप देखोगे तो डिलीवरी आज सिक्सटी सेवन परसेंट है, इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन ठीक ठाक है, ठीक है। सिक्सटी सेवन परसेंट का रेशियो काफ़ी ठीक है, लेकिन इतना अच्छा नहीं है। अगर एटी नाइन्टी परसेंट होता तो बहुत बढ़िया होता। बाकी शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आप देख लो, शेयर होल्डिंग पैटर्न भी इसका ठीक ठाक है। प्रमोटर ने ने होल्डिंग प्लेज नहीं कर रखी है, बढ़िया है। देख सकते हो सिक्सटी परसेंट के आसपास का इसका होल्डिंग है और ठीक है, मतलब इतना अच्छा है, मतलब प्रमोटर होल्डिंग भी इसकी अच्छी खासी है। तो डेफिनेटली आप इसको ऑब्जर्व कर सकते हो, ये आपको अच्छे फ्यूचर में दिखा सकता है। ये जो स्टोरी मैं आपको बता रहा हूँ ये सिर्फ नेक्स्ट जनवरी तक के लिए है। आप सात रुपये के आसपास या सात रुपये तीस के आसपास बाय करके चल सकते हो और टारगेट के लिए वेट कर सकते हो। जैसे मैंने बताया आठ रुपये पचास पैसे का पहला टारगेट आप वेट कर सकते हो और नौ रुपये के ऊपर अगर ये क्लोज कर देता है, जो ट्रेंड लाइन मैंने आपको दिखाई थी उसके ऊपर अगर सस्टेन कर जाता है तो डेफिनेटली आपको अच्छे टारगेट ही दिखा सकता है। और क्या पता ये नेक्स्ट आपको नेक्स्ट multibagger भी हो सकता है। क्यों? उसका रीज़न ये है दोस्तों, क्योंकि इसने हाल फिलहाल में एक अच्छे प्रॉफिट शो करे हैं, मतलब बुक्स में प्रॉफिट शो करे हैं, वो भी तेईस करोड़ के आसपास। तो एक बड़ी बात है कि कंपनी पहले डेढ़ सौ करोड़ उसका लॉस दे रही थी, अब वो आपको एटलीस्ट प्रॉफिट तो शो कर रही है बुक्स में, तो काफ़ी बड़ी बात है। अगर नेक्स्ट क्वार्टर में इसको प्रॉफिट आता है तो ये स्टॉक रॉकेट हो सकता है इस प्राइस से भी। तो डेफिनेटली आप इस प्राइस में इसको ऑब्जर्व करो। बाकी आप और अगर कुछ भी और पूछना है नीचे कमेंट कर लीजिए, मैं डेफिनेटली उसका रिप्लाई कर दूंगा। और, और इस वीडियो को डेफिनेटली आप शेयर कीजिए, जितना शेयर कर सकते हो, कम से कम सौ शेयर चाहिए मुझे इस वीडियो में, ठीक है। आप, आप फेसबुक के माध्यम से शेयर, शेयर कीजिए, टेलीग्राम, ट्विटर या मेल कीजिए, या आप आपके व्हाट्सअप स्टेटस में लगा सकते हो, जो आपको करना कीजिए। लेकिन इस वीडियो में सौ शेयर चाहिए, आप किसको कीजिए अभी के अभी, ठीक है। तो मिलता हूँ मैं आपको next video, till then bye bye, thank you so much, safe trading, happy trading and peace out.